तो भाई लास्ट रेट्रो रिव्यू वाली वीडियो पे तो तुम लोगों ने तबाही मचा दी थी, मतलब काफी सारी गालियां, ऊपर से काफी सारे लोग ऐसे भी थे जिन्होंने वीडियो को डिसलाइक किया था। बट चलो कोई बात नहीं, मैं हमेशा की तरह कहता हूँ कि सबका अपना अपना ओपिनियन है एंड आई रिस्पेक्ट दैट. मुझे जैसा लगा था वैसे मैंने आपको साफ बता दिया था और रावण मूवी को लेके मेरे व्यूज आज भी सेम है। खैर वो तो पुरानी बात हुई, बट आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले tumbbad movie के बारे में, जो कि 2018 में रिलीज हुई थी। अब लोग इसको भी एक मास्टरपीस मूवी बोल रहे हैं, बट क्या ये मेरे लिए सच में एक मास्टरपीस मूवी है? मुझे इसके अंदर क्या पसंद आया और क्या नहीं, चलिए बताता हूँ। और हाँ, कल जब मैं इस मूवी के बारे में थोड़ा रिसर्च कर रहा था तो दो बातें इस मूवी के बारे में ऐसी निकल कर आई हैं जो आप में से 90% लोगों को नहीं पता होगा, आई गारंटी। तो ये दो फैक्ट्स कौन से हैं ये जानने के लिए भी वीडियो के एंड तक देखना। ये बात है आज से करीब दो ढाई साल पहले की। हाँ मुझे पता है मूवी तो 2018 में रिलीज हुई थी, बट you know movie को लॉकडाउन के बाद काफी ज्यादा पॉपुलैरिटी मिली है। काफी सारी यूट्यूब वीडियोस भी बनी है इसको लेके। लोगों में धीरे धीरे इस मूवी को लेके बातें बढ़ने लगी और उसी टाइम, मतलब कि आज से करीब दो ढाई साल पहले मैंने इस मूवी को पहली बार देखा था, क्योंकि यार अपनी भी इच्छा हुई है जानने के लिए कि आखिर ऐसा क्या है इस मूवी के अंदर कि लोग एकदम से इतने पागल हो रखे हैं। तो उस टाइम मैंने इसको पहली बार देखा था। एंड टू बी ऑनेस्ट, अक्सर ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा कि आप कोई मूवी देखो फर्स्ट टाइम और वो आपको उतनी ज्यादा पसंद ना आई हो, मतलब अच्छी लगी हो बट शायद उतना भी नहीं कि उसको मास्टरपीस कह सके। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। मैंने इस मूवी को फर्स्ट टाइम देखा और मुझे काफी बढ़िया लगी थी, नो डाउट, बट ऐसी मास्टरपीस वाली क्या बात है वो समझ में नहीं आ रही। लेकिन फिर एक दिन मेरा इस मूवी को यूं ही दोबारा देखने का मन किया और भाई साहब इस मूवी को सेकंड टाइम देखने के बाद जो मुझे ग्रैंड फीलिंग आई थी वो मैं आपको बता भी नहीं सकता। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जब मुझे ये पता चला था कि इस मूवी को बनाने के लिए मेकर्स को इतने साल लगे और इतने सारे चैलेंजेस फेस करने पड़े, तो मेरी रिस्पेक्ट इनके लिए और भी बढ़ चुकी थी। हाँ, इन चैलेंजेस के बारे में भी आगे बात करेंगे, बट पहले बात कर लेते हैं उन पॉइंट्स के बारे में जिनको देख के मैं ये कह सकता हूँ कि हाँ ये मूवी मास्टरपीस है। तो चलिए सबसे पहले पॉइंट नंबर वन, और आई थिंक इस मूवी को मास्टरपीस प्रूव करने के लिए सिर्फ एक ये पॉइंट काफी है, इसका beyond imagination idea and concept, जो कि किसी भी मूवी की जड़ होती है जहां से इसकी शुरुआत होती है। हॉरर जोनरा में इंडिया ने काफी सारी मूवीज बनाई है, बट you know उन सभी मूवीज के अंदर कितनी बुरी तरह से हगा है। सबसे पहली बात तो ये कि मैं ज्यादा हॉरर मूवीज देखना पसंद नहीं करता, और इसका एक सबसे बड़ा रीजन ये है कि अक्सर 90% हॉरर मूवीज के अंदर ऑडियंस को डराने के लिए या तो एकदम से म्यूजिक हाई कर देंगे या फिर अचानक एकदम से भूत वगैरह दिखा देंगे, जिनमें से आधों को देख के तो यार डर भी नहीं लगता। लेकिन इस मूवी के अंदर जो हॉरर दिखाया गया है वो मेरे टेस्ट से बिल्कुल मैच करता है, कोई फालतू का ड्रामा नहीं दिखाया है, बस एकदम प्योर नॉर्मल सिंपल हॉरर है। अब इसी पॉइंट के अंदर मैं एक बात और ऐड करना चाहूंगा और वो इस मूवी का मेन मैसेज, ग्रीड, लालच, जो ये मूवी लोगों के सामने रखना चाहती है और उसमें पूरी तरह से कामयाब रहती है। मूवी के अंदर हमें देखने को मिलता है कि विनायक फैमिली की तीनों जनरेशन, उसका बाप, वो खुद और उसका बेटा, साले तीनों की तीनों लालची हैं। जब तक वो किसी अपने को खो नहीं देते तब तक उन्हें इस बात का एहसास नहीं होता कि इतना लालच करना अच्छी बात नहीं होती। और इसी बात को कंटिन्यू करते हुए मैं इसका सेकंड प्लस पॉइंट आपके सामने रखना चाहूंगा, वो है इसकी एंडिंग। सबसे पहली बात तो ये कि स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप ये बता ही नहीं सकते कि आगे क्या होने वाला है। मूवी पूरी तरह से अनएक्सपेक्टेड है। और वो दो सबसे बड़े सरप्राइज तो ओ भाई साहब, सबसे पहला तो वो जब हमें पहली बार कुएं के अंदर दिखाया जाता है कि किस तरह से वो दीवारें बनी हुई हैं और वो सांस भी ले रही थी। और दूसरा सबसे बड़ा ट्विस्ट तो तब आता है जब हमें पता चलता है कि हस्तर सिर्फ एक नहीं है बल्कि वो एक से भी ज्यादा है। अरे भाई मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए बताते बताते। तो हाँ ये दो काफी बड़े सरप्राइज थे।
मूवी की एंडिंग भी हम कह सकते हैं कि काफी परफेक्ट थी, काफी सैड भी थी, बट जो आखिर में विनायक के चेहरे पे खुशी देखने को मिलती है उसका एक अलग ही सुकून है, क्योंकि फाइनली जो उसका बाप और वो खुद नहीं समझ पाए थे कभी, वो उसका बेटा समझ चुका था कि इतना लालच इंसान को बर्बाद कर देता है। इसीलिए आखिर में जब विनायक अपने बेटे को थैला दे रहा होता है तो उसका बेटा साफ मना कर देता है। अब थर्ड पॉइंट जो मुझे इस मूवी के बारे में सबसे ज्यादा इंप्रेसिव लगता है वो इसका प्रोडक्शन डिजाइन। मूवी देख के समझ में आता है कि हाँ भाई मूवी को बनाने के लिए कई साल लग गए होंगे। जिस तरह की लोकेशंस चूज की गई है वो अपने आप में काफी बड़ी बात है। और आपको शायद इस बात का भी पता होगा कि फिल्म के अंदर हमें बताया गया है कि tumbbad एक ऐसी जगह है जहाँ पे हमेशा बारिश होती रहती है, और फिल्म के अंदर भी हमें जो पोर्शन दिखाया गया है tumbbad का, वहां पे भी हमेशा बारिश होती रहती है या फिर बारिश का मौसम बना रहता है। मतलब समझे, मेकर्स को मूवी शूट करने के लिए बारिश के आने का वेट करना पड़ता था। tumbbad movie का ऑलमोस्ट पोर्शन मानसून में शूट किया गया है। सोचो अगर उस मानसून में शूट ना हो पाए तो अगले साल का वेट करो। बाय the way इन सब के अलावा मूवी की सिनेमेटोग्राफी भी एकदम टॉप नोच है, एकदम टॉप नोच। हाँ मूवी के वीएफएक्स हल्के नजर आते हैं, बट यार इस मूवी का बजट कितना ही था, शायद पांच से सात करोड़ के बीच में बनी थी, बट फिर भी फ्लॉप। तो इस हिसाब से देखा जाए तो यार फिर भी वीएफएक्स काफी सही है। Music, cast, performance, screen play, direction, इनको भी स्पेशली मेंशन करना चाहूंगा। अब वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपसे कहा था कि इस मूवी के बारे में दो ऐसे फैक्ट हैं जो कि 90% लोगों को नहीं पता होगा, और वो फैक्ट है इसके रिजेक्शन और प्रोडक्शन को लेके। ज्यादातर लोगों को लगता है कि इस मूवी का असली काम 2012 में शुरू हुआ था, बट क्या आप ये जानते हो कि इस मूवी को बनाने का आइडिया राइटर को 1993 में आया था, जब उनके किसी दोस्त ने उनको ऐसी कहानी सुनाई थी। उसके बाद 1997 में जाके स्टोरी का पहला ड्राफ्ट तैयार हुआ था, और फिर 1997 के बाद सीधा 2008 में पहली बार इस मूवी की शूटिंग शुरू करने का प्लान किया था। वो भी जानते हो किसके साथ? आप यकीन नहीं करोगे, नवाजुद्दीन सिद्दीकी। जी हाँ, और यही था इस वीडियो का सेकंड फैक्ट। ये मूवी 2008 में सबसे पहले नवाजुद्दीन सिद्दीकी को ऑफर की गई थी, लेकिन उस टाइम मूवी किसी रीजन से बंद हो गई थी, प्रोड्यूसर वगैरह पीछे हट गए थे, ऐसा कोई रीजन था। लेकिन इसके बाद मूवी को दोबारा शुरू किया जाता है सीधा 2012 में। और मैंने कहीं पर यह भी पढ़ा था कि 2012 से पहले इस फिल्म को करीब सात से आठ प्रोड्यूसर मना कर चुके थे, बट 2012 में राइटर फाइनली Sohum Shah से मिलते हैं एंड मूवी की शूटिंग शुरू होती है। लेकिन अब यहाँ पर फिर से एक परेशानी थी कि उन्होंने मूवी की शूटिंग शुरू तो कर ली, लेकिन जब उसको एडिट किया गया तो मेकर्स उससे खुश नहीं थे, इसीलिए उन्होंने सोचा कि मूवी के कुछ पार्ट वो दोबारा लिखेंगे और उन्हें दोबारा शूट करेंगे, और इस वजह से मूवी की शूटिंग खत्म होते होते ऑलमोस्ट 2015 चला ही गया था। सोचो इन सब के बीच एक्टर Sohum Shah को अपना सेम लुक और वेट मेंटेन करना था। फिर इसके बाद बताया जाता है कि मूवी के पोस्ट प्रोडक्शन वर्क में करीब ढाई साल और लग गए थे एंड फाइनली 2018 में जाके मूवी रिलीज होती है। अब बताओ इस मूवी को लेकर रिस्पेक्ट और बढ़ी या फिर नहीं? ये पूरी स्टोरी तो हालांकि मैंने आपको काफी शॉर्ट में समझाई है, इस पे तो एक डिटेल सात आठ मिनट की वीडियो भी बन सकती है। अब आप जरा ये सोचो कि मेकर्स को कैसा लगा होगा कि इतनी मेहनत के बाद भी मूवी फ्लॉप हो गई। लेकिन अच्छी बात यह भी है कि फाइनली मूवी लोगों के नजरों में आई एंड इसको इतना पसंद भी किया गया। कुछ ही दिन पहले ऑफिशियल न्यूज भी आ चुकी है कि मेकर्स ने सेकंड पार्ट को लेके काम शुरू कर दिया है, तो बस आप वेट ही कर सकते हैं एंड आई होप कि जो भी होगा बवाल ही होगा। वैसे यार आप एक बात बताओ कि सेकंड पार्ट के अंदर आप किस एक्टर को देखना चाहोगे? देखो अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन रखूं तो मैं चाहूंगा कि इसमें नवाजुद्दीन सिद्दीकी हो, क्योंकि Sohum Shah तो नहीं होंगे लीड रोल में, ये तो कंफर्म है, तो इसीलिए मेरी चॉइस तो अब है नवाजुद्दीन सिद्दीकी। फर्स्ट पार्ट नहीं कर पाए तो क्या हुआ, सेकंड पार्ट के अंदर मौका मिलना चाहिए। तो बस यही था आज की इस वीडियो के अंदर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और जाने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है तो। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, till then good bye, take care.